चिप अस्रू बहाने वाले आसू बेर्थ बहाने वाले कुछ सपनों के मर जाने से जीवन नहीं मरा करता है आवाम को जोहार सलाम नमस्कार लाइव इंडिन गार्ट से मैं मलिका और आज लाइव इंडिन गार्ट की टीम मौजूद है कहां मौजूद है ये लोग ही बताएंगे वैसे आप सभी लोगों के एफट के कारण हम लोगों को बहुत मजबूती मिली है और हम 20,000 सब्सक्राइबर पार कर चुके हैं आज जितने भी लोग हैं में साथ जुड़ रहे हैं वो जेल केम से जुड़े हुए हैं और आज एक मिटिंग और्गनाइज किया गया है सारी बाते अब उनसे बात करके ही पता चलेगी पहले तो बहुत स्वागत है सर बहुत बहुत धनिवाद की और वधाई की सबसे पहले आपका चैनल वीजिजर के सब्सक्राइब पार कर गया है इसके लिए बहुत बहुत धनिवाद और आपको भी धनिवाद देता हूं कि आप इतना दूर दूर से आकर हमारे जेल के निज को कवरेज करते हैं इसलिए आप दोनों को धनिवाद के पात रहे हैं आज आपने तिलक लगा लिया है सर क्या खास है आज मातारानी का सश्टी है और रात्र चर रहा है पुरा देश पुरा जारकन हम दुर्गापुजा मना रहे हैं मातारानी के दिन है खास तो है तो आज जितने भी प्रत्यासी है उनका मिटिंग है कहां से हम लोग संद्री विजान सभासे आज हमारे जिला के में टिके दोवारा आईजन रखा गया जिए हुचा ध्य दुए वर्युक्ति वीज्यार ₹र्णतिया क्रादतर चैन्री के साइब की कैसी हवा सब्सक्राइब कर दाब हो नभेती जेलकंड जार्खन लोकतांत्री करांतिकारी मोर्चा सिंद्री नहीं पूरे जार्खन में जेलकंड केची छापकी लहर चल गए जब उससे केची आ गया है तब उससे सारे प्रत्याचियों सारी पाटियों को नीन ऊड़ गई है कि यह केची जिस दिन चल जाएगी पुरा जा जार्खन में पुरा जार्खन से प्लायन पुरा जार्खन में जो भी जुम्लबाजी होता है सब खत्म होने जारा अच्छा एक चीज बताएगा जनता का सवाल है कि जितने लोग जेल के हम से जुड़ते हैं सब को लगता है कि वह बिधायक ही बन जाएंगे और सभी अपने अगर जो हमारे केंद्रिया सुप्रीमों जेरामदा हैं यह काम ठीक करेंगी आसा एक नया किरन की रूप में देख रहे हैं यह सब कोई अपने अपको बिधायक नहीं समझता है मैं भी एक काम जनता के तरफ देखना चाह रहा हूं कि हमारे सुप्रीमों हमारे जेल के सरकार बनेगी तो ज्हारखंड की नितिनियों में बदलाव जरूल होगी इसी के आसा अनुरूप के अनुसार जनता भी देख रही है मैया समान योजना गोगो दीदी योजना अभी चुनावी प्रसाद सभी में बाटा जा रहा कैसे देखते हैं इसको अब तो दिन भी बोलते है यह मैया समान योजना नहीं है यह सब फोट बेंकिं जो कहा मैया समान योजना कहां से लाटी परदान मंतरी उनके पाटी भाच्पा जो जहारखंड से उनके दौरा भी गोगो योजना ऩामारे ऐसे लोग से पुछनाचा कि ज्यारखंड के ज्यारखंड बाइस है क्या मैं चैनल के माधियम से भाजपाग के लोग से पुछना चाहता कि गोगो भासा नहीं है यह नहीं है नहीं है यह ज़्छा पाते हैं अर यह जल्दी जाओ को जाओ जनता यहां से जल्दी जाओ फचीस तो पाषी सो तिन अजया जितना ले लो जल्दी सेट ऑखर चल जाओ यह जार कर देंगा जारखंड से गो यह स्रासर जुम्ला है जनता सब जान चुकिए कि आज साड़े चार साल से हैमन स्वरंजी लोगों को बरगला करके रखेते हैं यह भाजपक कई बार जहारखन में सरकार बनाये थे जुद सम्मान अभी देने के बाद कर रहे हैं अच्छा मईया सब्द है यह जर्खन्डी सब्द है इस हो रहा है यह Quando करे लुब Magic the और जिक्र हो रहा है तो जर्खन के जनता फिर भी कैसे जुड़़ जाने मईडा लोग तो सभी लोग आवेदन करें यह क्यों बताती होंगे कि साइबर कैफे में जाकर के फॉर्म भरने में उनका दो सो तीन सव रुप्या निकल जा रहा है लग जा रहा है तो कैसे इस तरीके कि अगर योजना आ रही है तो मैया जितनी है वह सभी फस क्यासर जाती है उनको लगता एक यह योजना आया है तो हम लोगों को आगे भी कुछ फाइदा मिलेगा तेकि बात हिसा है कि हमारे जो जारकंड के महिला हमारे जदेश के महिला बहुत भूली Key तुरंत विश्वास कर लेगते हैं इसलिए हम भारत सबसे स्रेश्च देश-का अगी पाटीन को मोका दिया अर्विश्वास किया ही लेकिन हमारे जिस दिन हमारे यहां के मान लोग, बहन लोग, बेटी लोग समझ जाएगी कि यह सब सारा चीज फसाने का है, सरकार का नोटन की है, उस दिन ओटेमेटिक इन लोग को यहां से भगाने के काम करें अच्छा जैसे अभी JLKM के जो एक सूची जारी हुई है, विधान सभा को लेकर छे प्रत्यासियों की नाम की घोसना की गई है, अगला लिस्ट कब तक आने वाला है, क्या चांस है? छे विधान सभा प्रत्यासियों के सुचीत किया गया है, घोसित किया गया हमारे केंद्रे केमेटियों केंद्रे टीम के साथ, और उमीद है कि इस बार हम लोग नौरात से पहले कुछ सीट का भी घोसना होने जा रहा है, टाइगर जराम महतों के लिए एक और कौन से हमारे सुप्रीमों अपने हम से लड़े तोर बहतर रहेगा, क्योंकि बहुत ज्यादा समर्थन मिलेंगे उसके साथ पुरा हम लोग भी समर्थन उसमें करेंगे, जितने भी दावेदार जिनके नाम की घोसना हो रही है, वो धरातल पर कैसा काम कर रहे हैं, आप देखे सब मेरे बात बरकेंगैंटे सालओं इसमातर बिल्कुल मजबुत है टरेंटी दर क्या है, परे लिए बिल्टी नाम के साथ हमिसा रहा है अज ढ़ाँ भादा भाह सब सोच रहे कि जैरामदा क्या कर रहे हैं कहां कि रहने वाले हैं सिंद्री विधानसभा अंतरगता हूं मैं बरवादा से हूं अच्छा धनबाद विधानसभा में एलबी सिंग और हरेंडर सिंग सोचल मीडिया पर आशकल बहुत चाये रह रहे हैं क्या वो एक समाज से वी है क्योंकि खुद को युवा समाज से वी कहते हैं और उनका दावा है कि कोरोना में उन्हों ने बहुत लोगों का उधार किया है हम लोग वी किया है ने अज दूसरे दल से दावा कर रहे हैं तो क्या कर रहे हैं करहा हमको दो मालूम नहीं है लेकिन आज खुद समाज से भी बतारहे है यह चीज बता दीजिए अच पांच साल चाहते हैं हम सिर्फ वह लोगों को नहीं बोलने जा रहे हैं जो पुरा राज में यहां कर निति यहां कर लोगों को ठगा गिया यहां कर लोगों को सोसन किया उस टाइम तो समाझ से भी लोग नहीं आए हैं को रोना काल में जो सेवा किया हो सही है उसमें हमारे भी कई साथी लोग किया ह हम लोग भी किया हैं लेकिन उसको लेकर हम भुझाएंगे हैं कोरोना में बहुत मदद किया तो वह रायस्टी नितिक रिवाज में नहीं आते हैं वह समाजिक तोर पर आजाएंगे दो तीन दिन पहले हम लोगों ने एक भाजपा की कारेकरता का इंटर्व्यू किया और जेल के बारे में सवाल किया तो उन्होंने कहा कि टाइगर जराम में तो की पार्टी हवा हवाई है उनका कुछ नहीं चलता है कोई नामों निसान नहीं है कैसे देखते हैं क्योंकि विज तो और जंता जो हैं जंता सब समझ चूकी है देख्व होंगे कि मोदी जी जब फर्ष्ट में सरकार बनाया थे हमारे ज्ञार्खन में जब मोदी जी अने का बाद डबल एंजन के सरकार याद होगा उसमें से सारा यहां के खत्यानी लोगों को ठगा गिया है इसानी लोगो को एक रुपया में रिष्टी होता था आपको याद होगा बहुत शुंदर योजना था है रखवरदास जी का आज में लोग कर रहते हैं लेकिन उसमें यहां सिर्फ बाहरी लोगों को बसाने के काम कर रहते हैं अपलो और यहां खरेंगे और यहां जारखंड के अल्रेड़ां जारखंड वासियों कि जामीन हाइए बाहर का आदमि आपके जमीन डूट रहा है इसलिए ग्रुपय ओसके आदमी करें बाहर एक रूपय में रिष्ट्री कराएगा वही होजना है सार आज जो मीटिंग हुई है जितने भी प्रत्यासियां उन लोगों की मीटिंग हुई है या क्या खास था में यह जिला कमिटी के वेठक थी उसमें सब को एक टाइगर जराम मातों का एक निर्देश आया था कि हम अधिकार यात्रा हम लोग 13 तारिक से चालू कर रहे हैं इसके बारे में डिसकर्शन हम लोग आपस में किये पैसे अभी सर्ण नौरात्री चल रहा है और जेमें जो है मैया लोगों को समान देने में लग चुकी है और बीजेपी वाले जो है गोगो दिदी योजना कैसे दे कई बस आपना रोटी सेघने का काम कर रहा है इससे कुछ होने वाला रहे जानता इतना ब swings नहीं करब लेकिन यह फाईल चुनाओं एजड़ा है वह कि विभगान सभा सवा में जेल केम कि किवा नेता है कुस महतों चल रहा है कैसे देख्ते हैं एक नहीं है पुरा जेल केम के लिए है सब महतों मतों भी है जो अर तया जो है है ढ Kell जल्गेम कि नेता हैं यह कोई विख्ती विश्थ पर नहीं है तो किसको सठ टिकेट मिने वाला है किनका नाम आने वाला है लिस्ट में सब इंतजार करें अपने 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 नाम करें जो भी टाइगर का डी सी जाना आएगा पुरा जो नेता है मुलोड़ मूर्णाया क excit का सब मिलजू की जिताने का काम करेंगे you टो मतला पूरे धफरातल पर इस ड़ीतनी की तैयारि के पुरा-पुरा एक ए till जितनी की तैयारी है सिम बने गे जैधा आत्म्हvasवास हागए कि यह लेकिन यह हमरा मुल एदम आस्तानियाप को लेके चलना है चलिए आप सुन देए जितने भी नेता बन रहे कारे करता सब अपने नाम के आगे टाइगर लगाते हैं लेकिन एक आपकी है जो लायन संकर कहलाते हैं ऐसा कैसे हो गया टाइगर और लायन इसके बारे मात इशा है आपकी जंगल में लड़ाई नहीं होता है यह तो दोनों इक ही परजाती के तो टाइगर क्यों नहीं रखा आपने नाम लायन कैसे हो गया मेरा सुड़ू से ही मेरा फ्रेंड लोग लायन के नाम से उपादी दिये थे इस तरह से आज मेरा लायन संकर फटा आज नहीं है आपका नाम लिख देते हैं लायन संकर फैटर तो यह अंतर नहीं है यह तो जार्खन में जार्खन में बाग से आर वालु तो रहता है यह तो नहीं कहा कि आप भी जो है टाइगर हटा करके लायन टाइगर जाराम मेहतों हो जाईए लोग जो है इस पार्टी से जुड़े लोगों का कहना है कि इसे तीसरा बिकल्प मत कहिए इसी पार्टी पर आस है अभी जेल केम के अल्फ संख्यक नेता रिजवान का अंतिकारी जी है वो बिवादों में फसे हुए हैं रंगदारी का आरोप है कैसे देखते हैं देखिए यह तो इसके लिए जाज कमेटी को जो निरने लेना था वो ले चुके हैं इससे मैं बहुत ज्यादा कुछ नहीं कहूंगा यह मेरे कहने से बढ़्या है कि पाटी उसको और दोसी पाया गया तो तो कहीं न कहीं अगर पाया जाये गा तो उसको कहीं न कहीं उनको जो पनिसमेंट मिला है वो मिलेगा अचा सर एक चीड़ी बताईगा जो लोग अन्य दलो को छोड़कर जेल केम से जुड़ रहे हैं कहीं न कहीं उन्हें भी लालच है कि उन्हें भी टिकट मिलने वाला है या वो इसी तरीके से अपने काम को कर रहे हैं वैसे लोगों को क्या बोलेंगे जो लालच हुआ पाटी स कर रहे हैं कि जितने भी मुस् 맞EE को कंग्रेस को भोड़ देती हैं जेयलकेम पर अभी भी लोगों का भरोसा कम है मुसलिम कम्यूज को क्या कहना मैम तब में मुसलिम और जैनम यह जो है नो मुसलमानों को अकफाईस कर दिया है एक बैसा Ride confirmation और दूसरी बैसा की जैमें में ये दोनों के सारे मुस्लिम जो है ना चल रहे हैं तो अब हम अपाहिज नहीं है अब मुझे में भी जान आ गिया है टाइगर जहराम मातों जो हमारे सुप्रिमों है उन्होंने हमारी आखें खोल दिये हमें अपनी अधिकार को दिखा दिया है कभी लगा था कि धनबाद विधान सवा से अखलाक अंसारी को टिकेट मिलेगा जो कि एक मुसलिम उमिद्वाद है बिल्कुल कभी नहीं लेकिन ये हमलों के लिए बहुत ही बड़ा सुभाइक था और अखलाक अंसारी को यहां से उमिद्वारी और उतारा भी गिया और 80,000 वोट उलाके एक बहुत बड़ी चुनोती मुसलमानों के बीज रख दिया तो आप लोगों को भरोसा है पार्टी को तो आप बहुत करीबी से देख रहे हैं सन्थ अपने लोगों को आज क्या संदेश देना है जो अभी वे कॉंग्रेस को वोट दे रहे हैं कि मुसलिमों का बद से बत्तर कर दिया क्यूंकि हमारे community में पड़े लिखे हैं लोग कम हैं हमारी community में राजनेता नहीं हैं हम भागी दारी में ब्राबरी में आ नहीं पार हैं इसका में कारण अगर देखा जाए तो कॉंग्रेस है क्योंकि हमें कभी आगे बढ़ने ही नहीं दिया और एक प्लानिंग के तहट हमें हमको हमेशा जो है पीछे छोड़ते गिया और आज मुसल्मानों में एक उम्मिद जगी हुई कि हमारी जो सुप्रीमे और टाइगर जेर मातों का भी आहवान है कि जिसकी जितनी भागीदारी उसकी इतनी हिस्सेदारी और वह हिस्सेदारी की जो बात कि हैं तो यह साबित भी हो गया और मुसल्मान बहुत आस लगा के वैठ है कि हम लोग बर्चड के टाइगर को इस बार अपने अपने छेतर में भरपूर देखें उनको आगे बढ़ाएंगे जो टाइगर जराम मेहतों है कभी-कभी उन्हें गुस्ते में भी देखा गया है टेवल पर जो है बॉतल पटक देते हैं क्या इस बार विधान सभा में बीजेपी और कॉंग्रेस को उसी तरीके से पटकने वाले उतना दम किसी में नही प्रत्यासी भी है इसलिए आज अपने सुप्रीमों की बुराई नहीं सुन रहे हैं लेकिन आप जरूर बताईएगा टाइगर जराम मेहतों को क्यों पसंद करते हैं सर क्या नम है आपका यहीरिजगार नेइसारह ज़ाएर नहीं अहीं परकत कंबाद हैं तो नहीं नहीं से आपके से नहीं लिकार नहीं के लोग बड़े लिकीन से बहुत मतंता हैं गलत उत्यों कर रहे हैं उसके जग है कि भाइया समान योजना तो आप लोग भोड़ देते नहीं नहीं सब योजना को मतलब यहां को रोजगार चाहिए जितना योजना तेरा मईया समान युजना आप पूसके जगह और जिसे हमको 500 रुप्या का रोजगार देगा ना तो जब तो जीवन रहेंगा मैं अपने बल वह ज़र से घट के खाएं किसी के गुलामी करना पसंद नहीं अच्छा तो जैसे मैया और दीदी इन लोगों को समान हो जाएगा सारी योजना का लाग मिलेगा भ भूम रहा है मैया को दे क्या करोगे भाइया को दीजिए ना जो बिचारा खट की जीवन और मावाब की सेवा करेगा अच्छा है क्या कि टाइगर जराम मैं तो जान बूच करके यहां के जितने वह जहारकंड के उनकी बिरुजगारी को बढ़ा रहें वह चाते हैं कि सब हुआ उन्हीं के पीछे पीछे लगे रहें और ख़ाब दिखाएं कि कोई बिधायक बन जाएगा कोई कुछ बन जाएगा जागर जदी जरामदा हमारे जब से आये जहरकंड में नहीं है लेकिन इतना लोग उसे खफा है मैंने लोग इतना डरा हुआ है सहमा हुआ है कि उस जाएजर नहीं से देखते हैं आपको इंस्पायर करता है यह बैट पटकने कारण है अगर यह दूब मोका दिया बैंट पर टकने का रहे हैं यह बताए यह चालिस परसेंट से ज्यादा हमारे जारकंड से ले रहे हैं उनके एवाज में अगर हमको आजार रुपया महिलाओ दे रही है तो यह कोन से बड़ी बात दे रही है संबान हो रहा है क्या चैम्स भाईया समान यह लाता तो ब्रोजगारों को यहां जारखंड में कुछ होता गां पूर जारखंड के लिए अथ मतलब वुऊ यह समान मतलब अभी साफ है यह लोगों को जो है न यह दिखार सपने दिखार आजार रुपया जो दे रहें साड़े-चार साल जो पार्टी जब रहे सरकार में तब Lab तक क्यों नहीं दिया बतायी हजार रुपय कहीं ऐसे नहीं कि सर्गों हो जाए क्योंकि हमेशा कहा जाता है कि जारखन की जो आवाम है बहुत भोली भाली है भोट में तब्दिल हो ना हो ये तो वक्त बताएगी क्योंकि हम लोग जूच चुके हैं आज 24 साल का जारखंड हो चुका है और 24 साल में बहुत लोगों ने इस तरह का परलोबन दिया और हम लोगों ने सुने भी लेकिन आन तक अभी जो बरतमान इस्त लिन दिखेंगे क्या एक यूओं न referee होना चाहिए इतना गुस्तान होना चाहिए बिलकुल होना चाहिए हम ब्यबस हैं क्या करेंr2 बाहर जा रहें वाहां शोंकि फुल्ड बोड्यर यह विडम में बना बब्बू मज्बूरिया करें लिया मैं। तबाद चुनाव को लेकर इनकी तैयारी कैसी लग रही है आने खबरों के लिए कहीं और जाने की जरूरत नहीं है आप जुड़ सकते हैं लाइफ इंडियन गाट के साथ